Hello guys welcome back to my channel fastfixtechno. आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ dead phone solution के बारे में कि हमारा अगर फ़ोन बंद हो जाता है तो उसको हम कैसे चेक करेंगे स्टेप बाय स्टेप। पाँच स्टेप बताऊँगा आपको, तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
हेलो गाइस, चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं हम। आज का हमारा टॉपिक होने वाला है dead phone solution के बारे में कि अगर हमारे पास कोई भी बंद फ़ोन आता है तो उसको कैसे चेक करेंगे, पॉइंट वाइज पॉइंट चेक करेंगे हम स्टेप बाय स्टेप। तो मैंने आपको इस वीडियो में पांच ऐसे पॉइंट बताऊंगा जो हर एक टेक्नीशियन को पता होने चाहिए। तो चलिए पहला पॉइंट देखते हैं हम क्या है। पहला पॉइंट है हमारा बैटरी को चेक करना। बैटरी में कितनी वोल्टेज होती है वो चेक करेंगे हम। तो बैटरी में 3.8 वोल्टेज होनी चाहिए फ़ोन को ऑन करने के लिए। अगर 3.8 से कम है तो इसका मतलब हमारा फ़ोन ऑन नहीं होगा। अब सवाल ये होता है बैटरी को हम चेक कैसे करेंगे 3.8 है या नहीं है। तो सिंपली मैंने एक बैटरी ले ली, ये मल्टीमीटर ले लिया। मल्टीमीटर को कर दूंगा मैं 20 वोल्ट डीसी पे सेट। 20 वोल्ट डीसी पे सेट क्यों करा? क्योंकि हम वोल्टेज में नाप रहे हैं, करंट को नाप रहे हैं। अब करंट को चेक करना है हमें। तो ब्लैक प्रॉप को कर दिया मैंने बैटरी के माइनस पे, रेड प्रॉप को कर दूंगा बैटरी के प्लस में। तो ये बैटरी का प्लस हो गया और ये हो गया बैटरी का माइनस। तो जैसे ही मैंने टच कर रहा हूँ, टच करते ही कितनी वोल्टेज शो कर रहा है, 3.8 वोल्ट शो कर रहा है। अगर 3.8 वोल्ट शो कर रहा है इसका मतलब क्या है, हमारी बैटरी चार्ज है। अगर 3.8 से कम करे या 3.5 करे या 3.2 करे तो इसका मतलब हमारी बैटरी को बूस्ट करना पड़ेगा हमें, वोल्टेज नहीं है इसलिए फ़ोन ऑन नहीं करेगा। 3.8 जब तक नहीं होगी तब तक फ़ोन ऑन नहीं करेगा। तो ये था हमारा पहला पॉइंट। अब मान लेते हैं हमारी बैटरी भी चार्ज है तो भी फ़ोन ऑन नहीं हो रहा, तो हम जाएंगे सेटिंग सेकंड पॉइंट पे। तो सेकंड पॉइंट हमारा क्या कहता है, तो ये हमारी बैटरी बैटरी कनेक्टर हो गया। तो check battery connector primary line okay okay condition और नॉट। अब हम प्राइमरी लाइन की ओके कंडीशन चेक करेंगे बैटरी कनेक्टर में कि बैटरी से जो लाइन जाती है आईसी तक वो सही है या नहीं। तो अब हम ये जानेंगे प्राइमरी और सेकेंडरी लाइन होता क्या है एक्चुअली में। तो चलिए जानते हैं। तो प्राइमरी लाइन को हम बैटरी कनेक्टर पे ही चेक करेंगे। तो ये रहा हमारा बोर्ड। तो हमेशा बैटरी कनेक्टर पे दो प्लस की पिन होती है और दो माइनस की पिन होती है। तो इसमें से प्राइमरी लाइन कैसे चेक करेंगे अब आप ये पूछोगे मेरे से। तो प्राइमरी लाइन वो होती है जो बैटरी कनेक्टर से, जो लाइन बैटरी कनेक्टर से चार्जिंग आईसी तक जाए उसे हम कहते हैं प्राइमरी लाइन, और उसी को हम वी बैट लाइन भी बोलते हैं। अब सेकेंडरी लाइन क्या है, चार्जिंग आईसी से जो आउटपुट मिलता है सारे सेक्शन को उसे हम वीपीएस लाइन कहते हैं और उसी को हम सेकेंडरी लाइन कहते हैं। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा और डिटेल में जानते हैं। तो इसके लिए मैंने एक ट्रैक बना रखा है। ये हमारा हो गया बैटरी कनेक्टर।
ये लगा दिया मैंने एक डायोड, दूसरा डायोड, दो एनपीसी लगा दिए मैंने पैरेलल में। उसके बाद चार्जिंग आईसी बना दी। उसके बाद ये लाइन वीपीएच की निकाल दी आउटपुट जो हमारी आउट होगी। तो इस लाइन बैटरी कनेक्टर से चार्जिंग आईसी तक की लाइन को हम क्या कहते हैं? वी बैट लाइन। और वी बैट लाइन को ही हम क्या कहेंगे? प्राइमरी लाइन। और हमारी जो आउट होती है चार्जिंग आईसी से उसको क्या कहते हैं? वीपीएच लाइन। और इसी को हम क्या कहेंगे? सेकेंडरी लाइन। तो अब हम बैटरी कनेक्टर पे क्या चेक करते हैं कि हमारा ओके है, बैटरी कनेक्टर ओके है नहीं, कहाँ से कहाँ तक की लाइन, बस यहाँ से यहाँ तक की लाइन चेक करेंगे। बैटरी कनेक्टर से चार्जिंग आईसी तक की लाइन चेक कर सकते हैं हम बैटरी मल्टीमीटर से बैटरी कनेक्टर पे। तो इसको भी जान लेते हैं कैसे चेक करते हैं। अब जानेंगे हम check okay condition for primary line. अब प्राइमरी लाइन को हम कैसे चेक करेंगे तो चलिए जानते हैं। तो ये हमारा सर्किट है। बैटरी कनेक्टर पे हम मल्टीमीटर को क्या कर देंगे, बीप मोड पे सेट कर दिया हमने। बैटरी कनेक्टर पे चेक करेंगे। एक प्रॉप को हम कर देंगे प्लस, प्लस पिन पे रख देंगे एक प्रॉप को, दूसरी प्रॉप को माइनस पे रखेंगे। तो हमारी जो हमारा मल्टीमीटर शो करेगा तीन सौ से सात सौ तक के बीच में आ रही है अगर हमारी वैल्यू, तीन सौ से सात सौ तक के बीच में अगर मल्टीमीटर हमारी वैल्यू शो कर रहा है। और उसके बाद हम क्रॉस चेक करेंगे, ब्लैक को प्लस पे रखेंगे और माइनस पे रेड को रखेंगे। तो या तो एक दिखाना चाहिए या तो हज़ार से ऊपर दिखाना चाहिए। तो ये क्या है, इसका मतलब हमारी प्राइमरी लाइन ओके कंडीशन में है। इसका मतलब हमारी बैटरी बैटरी कनेक्टर से चार्जिंग आईसी तक की लाइन ओके है। ठीक है, अब हम इसकी फॉल्टी कंडीशन की बात करेंगे। <clears throat> अब हम जानेंगे faulty condition in primary line. तो ये सर्किट है, हमने मल्टीमीटर को कर दिया बीप मोड पे सेट, एक प्रॉप को रखेंगे प्लस पे, एक को रखा माइनस पे, तो हमारा मल्टीमीटर बीप दे रहा है। बीप देने का मतलब क्या है, अब क्रॉस चेक करने पे भी क्या दे रहा है, जब हम वो प्रॉप को चेंज कर रहे हैं तो भी वो दूसरी साइड से बीप दे रहा है। तो इसका मतलब क्या हुआ, <clears throat> हमारी प्राइमरी लाइन शॉर्टिंग कंडीशन है। इसका मतलब कोई ना कोई कंपोनेंट शॉर्ट हो चुका है प्राइम लाइन का, बैटरी कनेक्टर से आईसी तक का कोई कंपोनेंट शॉर्ट हो चुका है, या तो फिर चार्जिंग आईसी शॉर्ट है हमारी। तो ये था शॉर्टिंग कंडीशन। अब हम अगली कंडीशन जानते हैं। यह मैंने सर्किट ले लिया, अब हमारा मैंने प्लस पे रख दिया रेड को, माइनस पे रख दिया ब्लैक को, मल्टीमीटर को कर दिया बीप मोड पे सेट। अब दिखा रहा है, एक तरफ से दिखा रहा है 500। प्रॉप चेंज करने पर, प्रॉप को जब मैं चेंज कर दे रहा हूँ, चेंज करने पर दिखा रहा है 600। तो इसका मतलब क्या है, हमारा लीकेज कंडीशन में है बोर्ड। इस कंडीशन में हमारा फ़ोन ऑन भी हो सकता है, मगर बैटरी ज़्यादा कम हो जाएगी, बैटरी तुरंत तुरंत कम होती रहेगी। तो ये क्या है, हमारा फॉल्टी कंडीशन है, लीकेज कंडीशन। अब हम अगला अगले प्रॉब्लम जानेंगे बैटरी कनेक्टर भी प्राइमरी लाइन की।
रेड वाली प्रॉप को मैं प्लस पे रखूँगा, ब्लैक वाली को माइनस पे। अब ए, एक दिखा रहा है बस, कुछ भी वैल्यू शो नहीं कर रहा, एक दिखा रहा है। दूसरे प्रॉप चेंज करने के बाद भी एक दिखा रहा है। इसका मतलब क्या है? ओपन कंडीशन है। इसका मतलब लाइन टूट गई है या बैटरी कनेक्टर लाइन से हट गया है। तो ये क्या हो गई? ओपन कंडीशन हो गई। तो हमने चार कंडीशन जान ली, okay condition, shorting condition, leakage condition and open condition. तो ये कंडीशन आएँगी तो ओके कंडीशन मैंने बता दिया है, उसके बाद सारी फॉल्टी कंडीशन है प्राइमरी लाइन की। तो प्राइमरी लाइन मैंने बता दिया आपको बैटरी कनेक्टर से चार्जिंग आईसी तक, जिसे हम we bat we bat line कहते हैं, उसी को हम प्राइमरी लाइन कहते हैं। सेकेंडरी लाइन होती है हमारी जो वीपीएच होती है, जो चार्जिंग आईसी से आउट होती है, उसे हम सेकेंडरी लाइन कहते हैं। तो प्राइमरी लाइन चेक करना बता दिया मैंने। अब मैं आपको बताऊंगा थर्ड पॉइंट। थर्ड पॉइंट क्या होता है dead solution में, क्या चेक करेंगे? Check on off button voltage, on off button पे वोल्टेज चेक करेंगे 1.2 से 4.2। तो ये कैसे चेक करेंगे? बैटरी लगाते ही बनेगी। जैसे हमने बैटरी लगाई, ऑन नहीं करा सेट को, और ऑन ऑफ बटन के कनेक्टर पे हमने वोल्टेज चेक करी। मल्टीमीटर को वोल्टेज किस पे चेक करते हैं? 20 वोल्ट डीसी पे चेक करते हैं। रेड ब्लैक प्रॉप को ग्राउंड करेंगे, रेड प्रॉप से चेक करेंगे। 1.2 से 4.2 मिलनी चाहिए हमारी पावर की पे। तो कैसे चेक करते हैं? ये हमारा बोर्ड है, थोड़ा इसे जूम कर लेते हैं हम। तो ये हमारा कनेक्टर्स हो गए, ठीक है। एक होता है पावर की का, एक होता है वॉल्यूम डाउन का, एक होता है वॉल्यूम अप का, और एक होता है ग्राउंड। तो इसको कैसे चेक करेंगे हम? बैटरी को कनेक्ट कनेक्ट करना है मदरबोर्ड पर, मदरबोर्ड के साथ। अब हम क्या करेंगे, बैटरी को कनेक्ट कर देंगे मदरबोर्ड के साथ। मदरबोर्ड के साथ करने के बाद हमने मल्टीमीटर लेना है। मल्टीमीटर को क्या करना है, 20 वोल्ट डीसी पे सेट कर देना है, ठीक है। ब्लैक प्रॉप को क्या करूंगा मैं, ग्राउंड कर दूंगा। रेड प्रॉप से पावर की को चेक करूंगा, कितनी वोल्टेज आनी चाहिए, 1.8 दिखा रहा है। मैंने कितना बताया था, 1.2 से 4.2 तक के बीच में अगर वोल्टेज आती है तो क्या हमारी लाइन ओके है। अगर यहाँ वोल्टेज नहीं आ रही है तो क्या होगा, हमारा ट्रैक चेक करेंगे, ऑन ऑफ ट्रैक का, ऑन ऑफ बटन का ट्रैक चेक करेंगे, कंपोनेंट चेक करेंगे उसके, और पावर आईसी से आता है, पावर आईसी को भी चेक करेंगे। तो ऑन ऑफ बटन पे इतनी वोल्टेज आनी चाहिए, 1.2 से 4.2। अब लास्ट पॉइंट है हमारा फोर्थ, चेक करेंगे हम सॉफ्टवेयर से कि हमारा फ़ोन सॉफ्टवेयर पोर्ट बना के चेक करेंगे। जैसे सॉफ्टवेयर के लिए पोर्ट बनता है ना, वो चेक करेंगे। अगर हमारा पोर्ट बना रहा है तो इसका मतलब क्या है, हमारी ई एम सी से दिक्कत है। अगर पोर्ट नहीं बना रहा है तो हम सेकेंडरी लाइन को चेक करते हैं। तो अब हमारा फिफ्थ पॉइंट देखते हैं हम, लास्ट पॉइंट। अब फिफ्थ पॉइंट को चेक करेंगे, check secondary line. Fifth point पे क्या करेंगे हम, सेकेंडरी लाइन को चेक करेंगे। तो एक बैटरी कनेक्टर है, प्राइमरी लाइन तो जान ली, सेकेंडरी लाइन जानते हैं। अब सेकेंडरी लाइन में कौन कौन सी आईसीज होती हैं। तो प्राइमरी लाइन पे चार्जिंग आईसी, तो बैटरी कनेक्टर से चार्जिंग आईसी तक की लाइन को हम वी बैट लाइन बोलते हैं और सेकेंडरी लाइन बोलते हैं, प्राइमरी लाइन बोलते हैं। अब सेकेंडरी लाइन पे कौन कौन सी आईसी आती है, जो चार्जिंग आईसी से आउटपुट वीपीएस लाइन बनती है ना, जो उस पर कौन कौन सी आईसीज लगी होती है, PFO, light IC, graphic IC, audio IC और वाईफाई आईसी। और एक और आईसी पे जाता है मेन पावर आईसी पे। तो ये लाइन कौन सी हो गई, सेकेंडरी लाइन। ये इतनी आईसी उस पे जाती है VPS line, PFO, light, graphic, audio, wifi और पावर आईसी। अगर ये लाइन शॉर्ट हो जाएगी तो सारा शॉर्ट बताएगा, इनके इनके कंपोनेंट भी शॉर्ट बताएंगे, इन सारी आईसीज के कंपोनेंट भी शॉर्ट बताएंगे, ठीक है। तो इसलिए सेकेंडरी लाइन कितनी मेन है, बस हम प्राइमरी लाइन को चेक कर लेते हैं और बोल देते हैं कि हमारा फ़ोन ऑन ओके है, तो ये नहीं, सेकेंडरी लाइन भी देखनी पड़ती है हमें। तो इसे हम वीपीएस लाइन कहते हैं। सेकेंडरी लाइन को क्या कहते हैं, VPS line. 3.7 voltage out होती है इससे, चार्जिंग आईसी से वीपीएस के लिए। अब पावर आईसी पे भी वोल्टेज वोल्टेज आउट होती है, जो कॉइल के थ्रू, पावर आईसी कॉइल के थ्रू सीपीयू को देती है और पावर आईसी कॉइल के थ्रू किसको देती है, ईएमएमसी को देती है, ठीक है। उसके बाद इसको क्या कहते हैं, इस, इस जो ये सप्लाई जाती है इन्हें बक वोल्टेज के नाम से जाना जाता है, बक वोल्टेज कहते हैं इन्हें। उसके बाद पावर आईसी और वोल्टेज और दो वोल्टेज प्रोड्यूस करती है, वीआरईजी वोल्टेज और एलडीओ वोल्टेज। तो हमने क्या क्या जान लिया, हमने प्राइमरी लाइन जान ली वी बैट से और बैटरी कनेक्टर से चार्जिंग आईसी तक primary line, secondary line charging IC से कौन कौन सी आईसी तक, PFO, light, graphic, audio, wifi और पावर आईसी तक हमारी सेकेंडरी लाइन होती है। इस पे वोल्टेज आती है 3.7। फिर पावर आईसी हमारी चार वोल्टेज जनरेट करती है, buck voltage, LDO voltage, VREG और मॉडम की भी करती है हमारे नेटवर्क सेक्शन के लिए। मॉडम की वोल्टेज नहीं बना रखी है, मॉडम की भी वोल्टेज जनरेट करती है। तो पावर आईसी हमारी आउटपुट इतनी वोल्टेज करती है। तो I hope आपको समझ आया होगा आज का। तो सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you for watching.